Hello guys, welcome back to my new video. में बात करने वाले हम निफ-, FIN NIFTY के बारे में कि किस तरह के आप कल प्लानिंग कर सकते हैं। अगर हम आज की बात करें तो मार्केट में मोमेंटम तो आया है, अगर आप देखोगे तो डाउन साइड से आपको एक बढ़िया इसमें रिकवरी देखने को मिली, बट the point is कि ये फुल ऑन रेंज में था, जिस वजह से आज इसमें कोई ढंग का ट्रेड नहीं बन पाया। साथ में up down up down up down कर करके ऊपर आ रहा था, तो बड़े स्टॉप लॉस वाले बंदे ही इसमें टिक सकते थे क्योंकि प्रीमियम डिके भी हो रहा था। तो आज हमारे मेंबर्स ने क्या प्रॉफिट बनाया, आपको मैंने टेलीग्राम पर क्या ट्रेड दिया था, कल की प्लानिंग क्या हो सकती है, सबके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ही शॉर्ट और सिंपल वीडियो रहने वाला है। सो गाइज, ये हमारा है, आ, टेलीग्राम का फ्री ग्रुप, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि आप इसको ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में जाके ही ज्वाइन करना, कोई गलत ग्रुप ज्वाइन मत कर लेना। 442 का प्रॉफिट, 1355 आज बहुत अच्छा प्रॉफिट बना है। आप देखते जाओ कि कितना शानदार शानदार प्रॉफिट देखने को मिला है। मॉर्निंग ट्रेड हमारे मेंबर्स के लिए 152.5 का प्रीमियम था जो गया था 200। आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। ट्रेड दिया था हमने नौ बज के छत्तीस मिनट पे। ये हमारी मेंबर्स की ट्रेड थी जो प्राइम मेंबर्स हैं। यहाँ पर देख सकते हो क्या शानदार प्रॉफिट है, प्रॉफिट है, प्रॉफिट। यहाँ पे छोटा सा लॉस है। यहाँ पर हमारा banknifty का 50-60 पॉइंट का स्कैल्प जो आप देख सकते हैं 1 बजे के बाद दिया है। यहाँ पर प्रॉफिट, यहाँ पर हमारा banknifty का 3 बजे का ट्रेड जिसमें 100 पॉइंट से ऊपर का मोमेंटम आया, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, प्रीमियम चेक कर लेना। Nifty का ट्रेड जिसमें एक बार स्टॉप लॉस लगा एंड then दोबारा हमें एक बढ़िया 40 पॉइंट का टारगेट देखने को मिला। प्रॉफिट, प्रॉफिट, लॉस, प्रॉफिट, बस ये है आज की कहानी। आप लोग को मैंने ट्रेड कहाँ पे दिया था? मैंने आप लोग को ट्रेड दिया था, वेट करिए, मैंने आपको बोला था कि 46,000 के ऊपर ही आप banknifty में कुछ प्लान करेंगे और 46,000 जब लेवल निकला तो आप देख सकते हैं कि 150 पॉइंट का सीधा मोमेंटम आया था वन डायरेक्शन में। अब बात करेंगे FIN NIFTY के बारे में। तो मैंने कल आप लोगों को क्या बताया था उसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं, बिकॉज मार्केट में मॉर्निंग का मोमेंटम उतना अच्छा नहीं था, वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा थी एंड उस वॉलेटिलिटी में लोगों के एसएल गए होंगे फॉर श्योर। मैंने आप लोगों को कल बोला था कि हमारे लिए 20,280 का इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर हम इसके नीचे निकलते हैं तो हमें ये वाले लेवल्स देखने को मिल सकते हैं और अगर हम इसको तोड़ेंगे तो हम ये वाले लेवल्स पर आ सकते हैं। मार्केट ने अपने एग्जैक्ट सपोर्ट से बाउंस बैक किया, बट ये आप देखिए मार्केट ने ये देखो कितना बड़ा रेड कैंडल, देन कितना बड़ा ग्रीन कैंडल, देन कितना बड़ा red candle, then market sideways to up direction. अब यहाँ पर आप कैंडल को नोटिस करो तो ये कितनी छोटी छोटी कैंडल हैं, समझ रहे हो। ऐसे में प्रीमियम डिके की वजह से प्रॉफिट नहीं बनता या कम बनता है। आप अपने एसएल रखते हो, वो एसएल चले जाते हैं, वो एक प्रॉब्लम मार्केट में रहती है। अगर अपसाइड भी देखोगे तो ये अपने रेजिस्टेंस पे रुका है और वहीं पर रह गया। तो काइंड ऑफ FIN NIFTY में कोई बढ़िया नहीं ट्रेड बना। हमने एक ट्रेड प्लान किया था अराउंड वेट करो, कौन से लेवल के आसपास हमने कुछ ये लेवल्स के आसपास ट्रेड प्लान किया था कि हाई निकला है, अगर इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा तो हमें एक बढ़िया ट्रेड मिलेगा। लेकिन मार्केट देखो, यहाँ पर देखो, मार्केट ऊपर गया, मार्केट नीचे आया, फिर मार्केट ऊपर गया, मार्केट फिर नीचे आया, मार्केट फिर ऊपर गया, मार्केट फिर नीचे आया, मार्केट फिर ऊपर गया, मार्केट नीचे आया। ये कोई भी प्राइस एक्शन नहीं है, इस बात पे आप लोग ध्यान दो। ये बस लोगों का स्टॉप लॉस खाया गया है और यहाँ पर प्रीमियम खाया गया है, ठीक है। ये अगर आप सोच रहे ये ट्रेड है, नहीं, ये लोगों को फंसाने वाला ट्रेड है। जो लोग यहाँ पर कॉल में गए होंगे उन लोगों को यहाँ पर ट्रैप किया गया है, जो लोग यहाँ पर पुट में गए होंगे उनको इधर ट्रैप किया गया है। तो फुल ऑन ट्रैप मार्केट था आज का, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब द पॉइंट इज़ कि कल क्या हो सकता है, आपकी कल की प्लानिंग क्या होनी चाहिए, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं यहाँ पर आपको समझाने वाला हूँ। यहाँ पर अगर हम देखें तो अप साइड से एक ट्रेंड लाइन आ रही है, ठीक है, जो आपको आगे नोटिस करनी है। इस ट्रेंड लाइन को मैं हटा देता हूँ, एक सेकेंड, हमें हटाना कुछ और था, हट कुछ और गया है, तो मैं इस ट्रेंड लाइन को हटा देता हूँ आप लोगों के लिए। हमारे लिए इम्पॉर्टेंट रहेगी ये वाली ट्रेंड लाइन कहीं ना कहीं, जो हमें कल देखने को मिल सकती है। अब देखो सेफ साइड कैसे ट्रेड करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे हमारे लिए इम्पॉर्टेंट लेवल है बीस हज़ार चार सौ पचहत्तर से अस्सी का। इसके ऊपर हमको एक क्लोजिंग चाहिए, पहली चीज़। पहला आपका एक हर्डल निकलेगा जो रेजिस्टेंस बना हुआ है कल और आज का। दूसरा फिर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये ट्रेंड लाइन। तो हमारा हमारा मार्केट अगर थोड़ा साइडवेज होके इसको ब्रेकआउट करेगा तो हमें एक बढ़िया मोमेंटम मिलेगा अपसाइड के लिए। अपसाइड के आपके टारगेट क्या होने चाहिए, आपके टारगेट होने चाहिए 550 से 560 का, और दूसरा आपका बढ़िया टारगेट होना चाहिए ये वाला लेवल, और ये क्या है, ऑलमोस्ट बीस हज़ार छः सौ का। तो अगर हम थोड़ा भी साइडवेज होके निकलेंगे ना तो हमको एक बढ़िया यहाँ से 500, 510 से लेके 100 पॉइंट का अपसाइड का मोमेंटम मिल सकता है FIN NIFTY के अंदर। अब अगर ऐसा नहीं होता है, फॉर एग्जांपल, क्योंकि देखो एक तो कल फ्राइडे है तो मार्केट वापस से ट्रैप ही हो सकता है, क्योंकि most of the time Friday को मार्केट लॉस करवाता है लोगों का। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर हम क्या वेट करेंगे, हम इन लेवल्स के निकलने का वेट करेंगे, यानी कि बीस हज़ार तीन सौ साठ के लेवल्स जो निकालेगा मार्केट, यानी कि बीस हज़ार तीन सौ साठ, तीन सौ पचास, तब हम पुट साइड के लिए प्लान करेंगे। बड़े टारगेट नहीं होंगे, 300 तक के टारगेट होंगे और फिर 280 तक के टारगेट के लिए हम प्लान करेंगे कि मार्केट अगर यहाँ से नीचे आता है, कुछ भी प्राइस एक्शन बनाएगा तो पहला टारगेट और ये दूसरा टारगेट, यहीं तक हम मार्केट के बारे में सोचेंगे। फिलहाल इस ऐसा नहीं है कि मार्केट देखो ये लेवल्स निकालेगा तो हमको ये लेवल मिलने वाले हैं फॉर श्योर, बट क्या कल मिलेंगे, that is the biggest question. तो हमारे लिए कल ये लेवल्स के नीचे प्लानिंग है, हमारे लिए कल ये लेवल्स के ऊपर प्लानिंग है। मार्केट ऐसा जाए, अपसाइड निकले, सपोर्ट एक पुल बैक लेके ऊपर का ट्रेड बनेगा। मार्केट साइडवेज होकर डाउन साइड आए, एक पुल बैक लेके नीचे का ट्रेड बनेगा। बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको बता दिया है कि FIN NIFTY में आपकी प्लानिंग क्या होनी चाहिए कल के लिए। अब, अब बता दिया है तो आपका काम क्या है, आपका काम है कि अपना एनालिसिस करके कल जब हमारा मार्केट ओपन हो ये चीज़ें ध्यान में रखना। और वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो। 100 पॉइंट का मूव है, लेट्स सी कि कल मिलता है हमको या नहीं मिलता है। Thank you so much.